Hi and welcome to everyone who is watching my video here on YouTube. आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ ग्रे और white hair कवरेज वाले शेड्स और जो शेड कार्ड अभी आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है ये इजी कलर वालों का शेड कार्ड है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को मैं इसमें से सिर्फ वो वाले शेड्स बताऊंगी जिसको आप इजीली घर पे ला के अप्लाई कर सकते हो ट्वेंटी वॉल्यूम के साथ और जस्ट वन एप्लीकेशन करनी है, डायरेक्ट एप्लीकेशन ट्वेंटी वॉल्यूम के साथ वो वाले शेड्स बताऊंगी जिसके साथ आप लोग अपनी ग्रे और वाइट कवरेज आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये ब्रीमोट का शेड कार्ड भी आपको शो हो रहा है। ब्रीमोट इजी कलर हो गया, क्यूने हो गया, ये तकरीबन हर स्टोर पे आपको मिलेंगे लोकल, इजीली आपको ये वाले शेड्स मिल जाएंगे। और ये ट्यूब शेड है, प्रोफेशनल hair color है, बॉक्स पैकिंग की यहाँ पे मैं बात नहीं कर रही, लेकिन अभी आप लोगों को मैं इजी कलर के शेड कार्ड में रह के ही बताऊंगी। ब्रीमोट का मैं आप लोगों के साथ फिर किसी और वीडियो में शेयर करूँ ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। इजी कलर जो है अफोर्डेबल है, हर जगह पे अवेलेबल है, लोकल है और इसके साथ आप लोगों को ना ईजिली समझ आ जाएगा। कोई सादा बंदा है मेरी तरह उसको आराम से समझ आ जाएगी। मैं और भी चीज़ें शेयर करती रहूँगी और भी शेड कार्ड्स में शेयर करती रहूँगी, लेकिन फ़िलहाल आप लोगों के साथ ईजी कलर के शेड कार्ड के साथ इजी तरीके से शेड नंबर और या शेड्स आपको इस पूरे शेड कार्ड में बताऊंगी जिसको ला के आप अपनी ग्रे वाइट की कवरेज कर सकते हो। ये भी बता दूं आप कोई भी शेड अप्लाई कर सकते हो अगर आपके ग्रे और white hair है, लेकिन जो इजी तरीका है जो आप आराम से कर सकते हो, यानी कि आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इजीली घर पे ला के आप ने ट्वेंटी वॉल्यूम के साथ अपनी कवरेज करनी है, वो शेड आपको बता रही हूँ। डायरेक्ट एप्लीकेशन में एक ट्यूब और एक वॉल्यूम के साथ आपके हंड्रेड परसेंट भी ग्रे वाइट है ना, तो जो शेड्स मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ इसको आप अप्लाई करोगे ना तो आपकी प्रॉपर कवरेज हो जाएगी, ठीक है। ये आपने अब बातों को समझना है जो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। जैसे मैंने आपको पहले बताया ग्रे वाइट पे आप कोई भी शेड कर सकते हो, हो जाता है, लेकिन जो सबसे ईजी तरीका है घर पे ला के आपने करना है, कोई मिक्सिंग नहीं होनी इसमें, डायरेक्ट एप्लीकेशन होनी है। आपको जो जो नंबर मैं बताऊंगी अपनी चॉइस का आपने वो ट्यूब लेनी है अपनी लेंथ के हिसाब से और आपने ट्वेंटी वॉल्यूम लेना है। ग्रे वाइट कवरेज में ट्वेंटी वॉल्यूम ही यूज़ होता है और वन वन का रेशो लेके आपने उसको अप्लाई कर लेना अपने हेयर पे, तो आपको प्रॉपर कवरेज मिल जाएगी। चले तो अब आपको नंबर्स बता देती हूँ, one point zero, three point zero, four point zero, five point zero और सिक्स पॉइंट ज़ीरो। नेचुरल जो शेड्स है ना वन से सिक्स तक इसको आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये आपको कवरेज देंगे। इसके बाद आप कूल नेचुरल में आते हो तो फाइव पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो और सिक्स पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो से आप फुल कवरेज कर सकते हो, ठीक है। हंड्रेड परसेंट भी आपका ग्रे और वाइट है ना तो इन दोनों शेड से आपका शेड आ जाएगा, कवरेज हो जाएगी, ठीक है। और कूल नेचुरल कलर जो होता है वो कवरेज ग्रे वाइट कवरेज के लिए ही होते हैं। फिर गोल्डन की सीरीज़ में four point three, five point three और इवन सिक्स पॉइंट थ्री से भी आप कवरेज हासिल कर सकते हो, लेकिन ये ना पिगमेंट छोड़ता है, इस वजह से ये रिकमेंड नहीं किया जाता। अगर आप इतने कॉन्शियस नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हो, कवरेज तो ये देता है, पिगमेंट ये बालों में ना रहती है, लेकिन वो खूबसूरत भी लग सकता है। अब ये डिपेंड करता है कि आपके परसेंटेज कितनी ज़्यादा है वाइट और ग्रे बालों की। उसके बाद आप नेचुरल में आते हो, वार्म नेचुरल में, तो फाइव एन डब्ल्यू आपको कवरेज देगा।
सिक्स एन डब्ल्यू भी दे सकता है, लेकिन फिर बात वही है, ये थोड़ा पिगमेंट आपके बालों में ना ये छोड़ सकता है। तो अगर आप डेयरिंग हो, आपको इससे फ़र्क नहीं पड़ता, फिर आप इसको ना अप्लाई कर लो। अदरवाइज़ फाइव एन डब्ल्यू को आप अप्लाई कर लो, क्योंकि अगर आपको कन्फ्यूजन है तो आप लाइटर शेड की तरफ ना जाएं। फिर चॉकलेट की सीरीज़ में फोर सी और फाइव सी आपको कवरेज देंगे। ये मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर भी किया हुआ है, काफ़ी शेड्स मैंने शेयर किए हुए हैं और कुछ आने वाली वीडियोस में आप देखोगे तो आपको मतलब आप वो भी जाके देख सकते हो, आपको आइडिया हो जाएगा। उसके बाद आप शेड कार्ड में आगे जब बढ़ते हैं, मुहागनी की सीरीज़ आ रही है, इसमें 4.5, 5.5 ये दोनों शेड आप कर सकते हो। और अगर आपकी कम परसेंटेज है तो आप 6.5 भी अप्लाई कर सकते हो, अगर ज़्यादा परसेंटेज होगी तो ये पिगमेंट छोड़ देगा। फिर एब्सोल्यूट रेड की सीरीज़ है, इसकी आप चारों शेड्स अप्लाई कर सकते हो। आप 4.6, 5.6, 4.62 और 5.62 ये चारों शेड आपको कवरेज देंगे। लेकिन ये ना रेड पिगमेंट भी आपके बालों में आ सकता है, लेकिन ये बहुत प्यारा सा शेड आपको देंगे। ये अब अगेन आप डेयरिंग हो, आपको रेड वाला शेड चाहिए तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ग्रे वाइट कवरेज ये हंड्रेड परसेंट देंगे। फिर यहाँ पे इंटेंस रेड के दो शेड हैं, इसको आप लोगों ने अप्लाई नहीं करना क्योंकि ये थोड़ा प्रोफेशनल में जाएगा, तो इसको आप ना ही अप्लाई करें। अगर तो आपको परसेंटेज का आइडिया है आपको, फिर आप 5.66 का एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, ये कवरेज दे सकता है। लेकिन मैं सादा तरीके में बता रही हूँ ना, लोगों को नहीं पता होता तो आप इन शेड्स की तरफ, आपको नहीं अगर पता तो इन शेड्स की तरफ आप ना जाएं। फिर चेस्टनट की सीरीज़ आ रही है, इसमें 4.35 और 5.35 से आपको कवरेज मिलेगी। आगे 6.35 भी आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन वही बात है, परसेंटेज का आपको आइडिया होना चाहिए और फिर आपको साथ मिक्सिंग भी करनी पड़ेगी। तो इसलिए आप इसलिए आपको मैं बात कह रही हूँ कि इन शेड्स की तरफ नहीं जाना, वरना कवरेज आप किसी भी शेड के साथ हो जाती है, लेकिन मिक्सिंग वगैरह करनी पड़ती है। जो डायरेक्ट एप्लीकेशन है उसमें आपको जो जो से मैं शेड्स बता रही हूँ ना, बस उसी से होगी। फिर मोका शेड्स आ रहे हैं 5.003 और 6.003, ये दोनों शेड्स के साथ आपको कवरेज मिलेगी। फिर कॉपर की सीरीज़ में ना 5.4 से आप लोग कवरेज कर सकते हो, इवन 6.4 से भी हो सकती है, लेकिन डिपेंड करता है, आ, लेकिन आप 5.4 से तो पक्का आपकी होगी। उसके बाद कॉपर गोल्डन के शेड्स आ रहे हैं 4.43, 5.43 और 6.43, ये तीनों शेड्स के साथ आपको कवरेज मिलेगी। उसके बाद जो इंटेंस कॉपर आ रहे हैं, इसको आपने नहीं, इसके साथ कवरेज मतलब इसको आपने नहीं छेड़ना, इसके लिए आपको मिक्सिंग वगैरह करनी पड़ेगी, तो इसको आप इजीली इसके साथ आप लोग नहीं कर सकते। फिर कार्ड में आगे ऐश की सीरीज़ आ रही है, जिसमें से 6.1 को आप यूज़ करके फुल कवरेज ले सकते हो। बाकी आगे ऐश ब्लॉन्ड के शेड्स आ रहे हैं, जिसको जिसके साथ आपकी एक एप्लीकेशन के साथ कवरेज नहीं हो सकती। फिर गोल्डन ऐश कलर आ रहा है, उसके साथ भी नहीं होगी। उसके बाद पावर ब्लॉन्ड आ रहा है, उसके साथ भी नहीं होगी। सिल्वर आ रहा है, उसके साथ भी नहीं होगी। और जो लाइटेस्ट ब्लॉन्ड है उनके साथ भी आपकी कवरेज नहीं होगी ग्रे और वाइट की, ठीक है। इसके बाद अगर आप कार्ड में नीचे जाओगे ना, यहाँ पे अगर आप देख रहे हो ना, स्मोकी ग्रे का शेड आ रहा है। ये ग्रे के दो शेड हैं, एक है स्मोकी ग्रे और एक सिल्वर ग्रे का शेड आ रहा है।
इसके साथ आप ना, आप मतलब डायरेक्ट एप्लीकेशन के साथ आप खूबसूरत कलर अचीव कर सकते हो। स्मोकी ग्रे कलर आपने यूज़ करना, ये रिकमेंड करूँगी। सिल्वर ग्रे को आप रहने दें, वो आपसे हो सकता है हैंडल ना हो। वही बात है, अगर आपको पता है तो आप कर लोगे एक एप्लीकेशन में भी ना, इसके साथ आप अच्छा सा कलर ला सकते हो। बट यूजुअली कम लोग एक्सपेरिमेंट की तरफ जाते हैं। तो ग्रे का जो स्मोकी ग्रे का शेड है ना, इसको आप अप्लाई कर लेना। ये मैं ये इससे मतलब आपको कवरेज मिल जाएगी। इसको आप अप्लाई कर लेना, सिल्वर ग्रे को आप रहने देना। तो ये सारा इजी कलर का शेड कार्ड था जिसमें से आज मैंने आप लोगों को शेड्स बताए जिनके साथ आप लोग ना ग्रे वाइट की कवरेज कर सकते हो इजीली at home. और यहाँ पे दोबारा से बता दूँ, वॉल्यूम आपने ट्वेंटी यूज़ करना है, इक्वल रेशो रखनी है क्रीम की, कलर क्रीम की और कलर डेवलपर की, ठीक है। और यूजुअली आप सैलून वगैरह में जाओ ना तो वो वन से सिक्स तक नेचुरल शेड में आप लोगों को ना रिकमेंड करते हैं और आपकी एप्लीकेशन वगैरह कर लेते हैं, क्योंकि उन लोगों के लिए इजी होता है, क्योंकि इसमें इजीली वो आपको अप्लाई करके ना आपको कवरेज दे देते हैं और आपका बेस कलर भी ले आते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको फैशन शेड्स भी बताए हैं, उनके साथ भी आप लोग अपनी कवरेज कर सकते हो। तो होपफुली आप लोगों के लिए, आप लोगों को कुछ बातें समझ में आई होंगी। कुछ अगर आपने पूछना होगा तो आप मेरे से पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगी। डिफरेंट शेड्स वगैरह मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ अपने सैम्पल हेयर पे और अपने खुद के हेयर पे भी, तो आप देखते रहना। मैं मिलूँगी अब आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.